कहानी की शुरुआत में ही हम काव्या प्रताप सिंह नाम की एक पढ़ी लिखी स्टाइलिश पंजाबी लड़की को देखते हैं, जो कि अपने पेरेंट्स के साथ अम्बाला नाम की एक शहर में रहती है। और बहुत जल्द काव्या की शादी एक एनआरआई अमेरिकन डॉक्टर के साथ होने वाली थी और काव्या की शादी की ही तैयारियां उसके घर में चल रही थी। लेकिन काव्या अपने पापा से डिमांड करती है कि उसे शादी में एक एक्सपेंसिव डिजाइनर लहंगा ही पहनना है, नहीं तो वो ये शादी नहीं करेगी। लेकिन काव्या के पापा उसे इस चीज़ के लिए मना कर देते हैं। वो कहते हैं कि शादी में एक ही तो दिन वो ड्रेस पहनने वाली है, तो इसके लिए इतना सारा खर्चा क्यों। लेकिन काव्या किसी भी तरीके से इस बात को नहीं एक्सेप्ट कर पाती है, क्योंकि उसका बहुत दिनों से ही सपना था कि वो एक डिजाइनर एक्सपेंसिव लहंगा पहनकर ही शादी करेगी। और वो अपने पापा से कहती है अगर वो उसे लहंगा खरीदने के पैसे नहीं देंगे तो वो खुद ही किसी न किसी के तरीके से पैसा अरेंज करेगी। और अपने मनपसंद लहंगा खरीदने के लिए काव्या अपने घर से दिल्ली अपने मामा के घर आ जाती है और तय करती है किसी तरीके से पैसा इकट्ठा कर कर लहंगा खरीद कर ही वो अपने घर वापस जाएगी। इसके बाद हम राकेश कुमार शर्मा उर्फ हम्टी नाम के एक लड़के को देखते हैं। हम्टी अपने पापा के साथ दिल्ली में रहता है और उसके पापा एक स्टेशनरी शॉप चलाते हैं। हम्टी पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और उसे और उसके फ्रेंड्स को डर था कि वो लोग एग्जाम में फेल हो जाएंगे, इसीलिए वो रात को छुपकर अपने प्रोफेसर के घर जाते हैं और उन्हें डराते धमकाते हैं कि उनके मार्क्स बढ़ा दिए जाए जिससे कि वो लोग पास हो जाए। और काव्या के मामा जी ही हम्टी के प्रोफेसर थे और वहीं पर ही हम्टी के साथ काव्या की मुलाकात होती है और काव्या हम्टी को कहती है कि उसके मामा की जगह वही एग्जाम पेपर्स चेक करती है और हम्टी और उसके बीच डील होती है कि पैसों के बदले में वह हम्टी के मार्क्स बढ़ा देगा, जिससे कि उन दोनों का प्रॉब्लम ही सॉल्व हो जाएगा। दूसरी तरफ हम्टी को काव्या काफी पसंद आ जाती है और वह अपने दोनों फ्रेंड्स पोपलू और सोंटू के साथ मिलकर काव्या को पीछा करता है। लेकिन काव्या हम्टी को भाव नहीं देती, लेकिन फिर भी हम्टी काव्या की फ्रेंड बन जाता है और फिर वो दोनों एक दूसरे से मिलने लगते हैं और एक साथ घूमते हैं। इसके बाद एक दिन काव्या हम्टी को कहती है कि उसकी एक फ्रेंड गुरप्रीत, जिसकी भी जल्द शादी होने वाली है, लेकिन उसका एक्स बॉयफ्रेंड गुरप्रीत को उनके पिछले कुछ फोटोज दिखाकर ब्लैकमेल कर रहा है और उसे बहुत सारे पैसे ले रहा है। इसके बाद हम्टी और काव्या तय करते हैं कि वो गुरप्रीत के उस एक्स बॉयफ्रेंड को मजा चखाएंगे और वो लोग उसे फॉलो करते हैं और उसे ही वो लोग फंसा देते हैं और उसे ब्लैकमेल करते हैं। और इसके बाद हम्टी और काव्या उस लड़के से बहुत सारा पैसा लेते हैं और गुरप्रीत को भी उसका हिस्सा वापस लौटा देते हैं। और काव्या के पास भी अब उसका लहंगा खरीदने का पैसा था, लेकिन काव्या को ये अच्छा नहीं लगता है कि किस तरीके से उन्होंने ये पैसा लिया है, क्योंकि इस मामले में एक औरत भी जुड़ी हुई थी और उनका शादी का गहना ही बेचकर उन्होंने ये पैसा दिया था। इसीलिए काव्या उस औरत को वो पैसे लौटा देती है। लेकिन दूसरी तरफ काव्या हम्टी को उसकी इतना मदद करते हुए देखकर वो भी धीरे धीरे हम्टी को पसंद करने लगता है और हम्टी और काव्या दोनों ही गुरप्रीत की शादी में बहुत ही एंजॉय करते हैं। और जब काव्या अपने घर वापस आने वाली थी उससे पहले ही हम्टी और काव्या दोनों ही एक दूसरे के करीब आते हैं और हम्टी काव्या से पूछता भी है कि वो उसे प्यार करती है या नहीं, लेकिन काव्या कहती है कि वो अपने पिता के खिलाफ जाकर उससे शादी नहीं कर सकती क्योंकि उसके पिता लव मैरिज के खिलाफ है। दरअसल काव्या की बड़ी बहन स्वाति ने ही अपने पिता के खिलाफ जाकर लव मैरिज किया था, लेकिन धीरे धीरे वो उसे ये एहसास होता है कि उसने कितनी बड़ी गलती की है क्योंकि उसका पति उसे बहुत ही मारता पीटता था और आखिरकार उन लोगों की डिवोर्स हो जाती है। और वो जब घर वापस आ जाती है तब काव्या के पापा उसे एक साइबर कैफे खोल कर देते हैं, लेकिन उसके घर वापस आने के बाद से आज तक उन्होंने स्वाति से बात नहीं किया और काव्या को लगता है कि शायद उसके पापा कहीं ना कहीं सही भी है और इसीलिए वो अपने पापा के खिलाफ नहीं जाना चाहती है। तो दूसरी तरफ देखा जाता है कि हम्टी चाहता था कि काव्या की शादी से पहले एक आखिरी ख्वाहिश पूरी हो, उसका एक्सपेंसिव लहंगा पहनने का, क्योंकि अब उन लोगों के पास पैसे नहीं थे, इसीलिए हम्टी और उसके फ्रेंड्स अपने कुछ सेविंग्स इकट्ठा कर कर काव्या को वो सारे पैसे दे देते हैं ताकि काव्या अपना पसंदीदा लहंगा खरीद सके। और हम्टी और उसके फ्रेंड्स का इतना बड़ापन देखकर काव्या भी बहुत ही इमोशनल हो जाती है। और इसके बाद हम देखते हैं कि काव्या अब अपने घर वापस आ गई है, लेकिन उसने कोई भी लहंगा नहीं खरीदा था। दरअसल हम्टी ने जो पैसे काव्या को दिए थे उसी पैसों से वो एक बहुत ही अच्छा सा कार खरीदती है और हम्टी को गिफ्ट कर देती है, क्योंकि एक बार हम्टी ने काव्या को कहा था कि हम्टी के पापा को कार्स का बहुत ही शौक है और उनकी जिंदगी का एक ही सपना है कि वो एक दिन एक कार खरीदेंगे और हम्टी के पापा का वही सपना आज सच हो गया। और ये बात जब हम्टी और उसके फ्रेंड्स को पता चलता है तो हम्टी को समझ में आता है कि काव्या उसे कितना प्यार करती है। और इसके बाद हम्टी और उसके फ्रेंड्स तय करते हैं कि वो लोग एक आखिरी बार काव्या से मिलने जरूर जाएंगे और उसे समझाएंगे। और फिर वो लोग काव्या के घर आते हैं और वहाँ पर हम्टी काव्या से मिलता भी है। काव्या हम्टी को देखकर खुश तो होती है, लेकिन इस बात से परेशान कि अब आगे क्या होगा। इसके बाद हम्टी काव्या के पापा से मिलता है और उन दोनों के रिश्ते की बात करता है और काव्या के पापा हम्टी की ये सारी बात सुनकर बहुत ही गुस्सा हो जाते हैं और उसे चुपचाप यहाँ से चले जाने के लिए कहते हैं, लेकिन हम्टी उनकी बात नहीं सुनता, जिसके वजह से उसे और उसके दोस्तों को बहुत ही मारा पीटा जाता है। और जब काव्या को इसके बारे में पता चलता है तो वह हम्टी से मिलने के लिए हॉस्पिटल जाती है और हम्टी काव्या से कहता है कि वो हार नहीं मानेगा और हम्टी थोड़ा ठीक होने के बाद फिर से काव्या के पापा के साथ मिलने जाता है और उनसे बहुत रिक्वेस्ट करता है, लेकिन काव्या के पापा कहते हैं कि वो आखिर अपनी बेटी की शादी हम्टी जैसे लड़के से क्यों करवाए, जहाँ पर उन्होंने हम्टी के मुकाबले एक बहुत ही अच्छे लड़के को काव्या के लिए चुना है। और हम्टी की बहुत जोर करने के बाद काव्या के पापा हम्टी को कहते हैं कि वो कुछ दिन यहाँ पर रुक सकते हैं और काव्या के साथ जिस लड़के की शादी होने वाली है अंगद, वो लड़का भी अब बहुत जल्द यहाँ पर आने वाला है। और वो हम्टी को कहते हैं कि अंगद को देखकर हम्टी एक रीजन ऐसा बताए जिसके लिए उन्हें अंगद के साथ काव्या की शादी नहीं करवानी चाहिए। और अगर हम्टी ऐसा एक रीज़न उन्हें बता पाए तो वो वो अंगद के साथ काव्या की शादी नहीं करवाएँगे, बल्कि हम्टी के साथ करवा देंगे। और ये बात सुनकर हम्टी उनके इस शर्त को मान लेता है। इसके बाद जब हम्टी अंगद को पहली बार देखता है तो वो बहुत ही हैरान हो जाता है, क्योंकि वो दिखने में काफ़ी अच्छा था। धीरे धीरे हम्टी अंगद की कुछ ना कुछ गलतियाँ निकालने की कोशिश करता है, लेकिन अंगद बहुत ही परफेक्ट इंसान था और धीरे धीरे हम्टी परेशान होने लगता है। आखिर आखिर वो ये शादी कैसे रोकेगा? धीरे धीरे काव्या की शादी भी पास आने वाली थी और काव्या भी काफ़ी परेशान थी। इसके बाद एक दिन काव्या हम्टी को रेलवे स्टेशन में बुलाती है और तय करती है कि वो हम्टी के साथ भाग जाएगी, लेकिन हम्टी उसे समझाने की कोशिश करता है कि उन लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए। काव्या के पिता ने हम्टी पर भरोसा किया है और उसी भरोसे के वजह से ही वो हम्टी को यहाँ पर रहने दे रहे थे और वो काव्या के पिता का ये भरोसा नहीं तोड़ सकता। लेकिन दूसरी तरफ काव्या के पिता को भी किसी तरीके से पता चल जाता है उन दोनों के बारे में और वो रेलवे स्टेशन आ जाते हैं और हम्टी को गलत समझते हैं और कहते हैं कि आखिरकार उसने अपना चेहरा दिखाई दिया। लेकिन हम्टी काव्या के पिता को समझाता है कि वो काव्या को लेकर यहाँ से कहीं भी नहीं जाने वाला था और वो उन्हें कहता है कि शायद अंगद के साथ काव्या की शादी ना करवाने की वो कोई भी वजह नहीं ढूंढ पाया और वो अंगद के जैसे इतना अमीर और सक्सेसफुल भी नहीं है, लेकिन वो काव्या को दिल से प्यार करता है और वो उसे हमेशा खुश रखने की कोशिश करेगा और शायद इसी वजह से उन्हें काव्या के साथ हम्टी की शादी करवानी चाहिए। और ये सारी बातें कहकर हम्टी अपने फ्रेंड्स के साथ वापस दिल्ली आ जाता है। दूसरी तरफ काव्या की शादी का दिन भी आता है और काव्या एक लोकल लहंगा ही पहनती है और काव्या के पापा उससे मिलने आते हैं और उसे पूछते हैं कि वो एक्सपेंसिव लहंगा है अब पहनना चाहती है या नहीं। और काव्या कहती है कि एक्सपेंसिव लहंगा उसके लिए नहीं है, उसके लिए ऐसा लोकल लहंगा ही ठीक है। और फिर काव्या की बात सुनकर उसके पापा को समझ में आता है कि अंगद चाहे जितना भी सक्सेसफुल और अमीर क्यों ना हो, काव्या उसे प्यार नहीं करती है, बल्कि काव्या और हम्टी एक दूसरे से प्यार करते हैं और काव्या उसके साथ ही शायद खुश रहेगी। और फिर वो काव्या और अपनी फैमिली को लेकर दिल्ली आते हैं और वहाँ पर काव्या और हम्टी एक दूसरे से मिलते हैं और काव्या के पिता हम्टी से काव्या के साथ उसकी शादी करवाने का वादा करते हैं और जिस बात से काव्या और हम्टी दोनों ही बहुत ही खुश होते हैं और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर ही खत्म हो जाती है।